नमस्कार दोस्तों स्री राम की जय हो यह वीडियो बुमी पूजन के उल्लास को दिखाने का प्रियास सहरसा बिहार से मुख्यस्तल सहर का जहां रामभक्त शेवक हनुमान मंदिर है महावीर चोक सहरसा से प्रसिद्ध इस मंदिर में स्री राम को नमन पीम मोदी ने आयोध्या में भूमी पूजन में और राम जनम भूमी मुख्त होने की बात कही यहां उन्होंने हनुमान गड़ी में पूजा की और राम लला व्रियाजमान के दर्शन किये स्री राम के जैकारे लगाएं उन्होंने ये भी कहा करोरों भारत के राम भक्तों को कोटी कोटी बढ़ाई तूटना और फिर खरा होना सद्यों से चल रहे इस सिलसिले में राम जनम भूमी आज मुक्त हुई है कहा करोना काल में मर्यादा के साथ हो रही भूमी पूजन वीडियो को अब तक पसंद आया हो तो लाइक कर दें और न्यू वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लें स्री राम सर्व्यापी है इतिहास खुद को दूरा रहा है वारत की अखंडिता में एकता वगवान का ये मंदिर यूगो यूगो तक प्रेरना बना रहेगा करोना के हालात में प्रभु राम के मर्यादा का मार्ग और अधिक आश्यक है उन्होंने कहा दो गज की दूरी मास्क है जरूरी सबी देश वासियों पर माता सीता और सिरी राम का असिरुआद बना रहे तो आईए हम भी लगाते हैं जैकारे सियापदी राम चंद्र जी की जै 28 साल बाद पहुचे वर्तमान पी-म नरेंद्र मोदी समस्त भारत वासी को मालूम हो कि पी-म ने अयोध्या में साश्टांग प्रनाम किया 40 मिनट तक भूमी पूजन चला काड़ी करम चला सियावर राम चंद्र के जैकारे लगाए गए हमारे जीवन में बालमिकी रामायन से आये स्री राम संस्कृत भासा में उसके बाद तुलसी डास जी ने अवद्र अराम चरिक्रमानस लिखा सिरी राम की कहानी कथा आज जग जाहिर है फिर कई कवियों ने राम कथा पर प्रकाश डाला और उनके जनमस्थल पर या या योगिया में बनने वादे मंदिर का जोही की शंपन हुआ एक खास बात है लगवाद पांच सौ साल बाद बनेगा यह मंदिर योगों से लोगों की आस्था से आज और जब तक रहेगी यह स्रिष्टी लोगों के योगों के पुर्शोत्तम बने रहेंगे सिरी राम अयोद्र में है सिरी राम का जनम भूमी और एक बात आपको स्री राम की पत्नी माता सीता का जनमस्थल जोकी स्री लच्चमी की अवतार हैं माता सीता के बारे में आपको बता दूँ कि बिहार के मुंगेर जिला में हुई थी माता सीता की अगनी परीक्षा जो कि सीता कुंड के गर्म जल को खौलता हुआ पानी को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं आज भी इतिहास के साक्ष का यहां वहां पे सीता कुंड में अगनी परिक्षा होने की साक्ष का पता चलता है जैसा कि आयोध्या के राम मंदिर होने का पता चलता है ऐसा मानना है कि कुछ लोग कहते हैं कि वहाँ पे बाबर मस्जीद भी था क्योंकि लोगों का मानना था कि पुराने और लंबे इतिहास की एक अनुसुलजी ही हुई कहानी में कभी बाबर मस्जीद भी था परन्तु इतिहसकारों के अनुसार यहां पर ही मंदीर या मर्जित तोरने का कोई रिकॉर्ड नहीं मिलता इसलिए धर्म की लराई नहीं होनी चाहिए बस बुरुशोत्तम का या वगवान का गुनगान होना चाहिए वैसे तो हिंदु धर्म में और हमारे भारत में देवी देवताओं की कमी नहीं है हमारा या उद्देश से कभी नहीं होना चाहिए कि एकंड भारत में किसी भी व्यक्ति के धर्म या आस्था को या धर्मिक विचार धरा को ठेश नहीं पहुंचाना चाहिए क्योंकि हमारा भारत धर्म निर्पेक्च देश है और हिंदू मुस्लिम सीख जैन पारसी बहुत साभी धर्मों के लोग का यहां पे रहना संभव है और इत्यास गवा है कि मुस्लिम सासक और मुगल सासक ने कई हिंदू मंदिरों को ढ़ा दिया था या तो वो इंदिया के खुजरा हो मंदिर हो या फिर हम भी मंदिर हो दक्षिन भारत का और या और भी मंदिर इतिहास में नामदर्ज है जिससे इंकार नहीं किया जा सकता उसे तोरा गया ढागया था आजादी के बाद वर्ष 2020 से पहले आयोध्या मंदिर का सिला न्यास राजीव गांधी के समय 9 नवंबर 1989 में हुई थी इस संपताई के तनाव में भी हुई थी कुछ और पुरे देश में सिलाएं मुर्तियां आयोध्या आय थी जैसा कि आपको मालूम हो कि इस वर्ष 20 हरसा जिले से सत्ती पीठ तरह अस्थान से यहां की मित्ती वहां आयोध्या में भूमी पूजन से पहले ले जाई गई है आखिरकार नौ नौमबर 2019 को आयोध्या में राम मंदिर बने का फैसला आया सुप्रीम कोर्ट के फैसले से दो एकड के विवादित जमीन का फैसला हुआ राम लला विराजमान के सिलान्यास के लिए ट्रस्ट के दोरा एक ट्रस्ट गठित हो इसकी भी आदेश मिली है एवं सुनी वकबोर्ट को पांच एकर जमीन देने का आयोध्या में ही सुप्रीम कोर्ट का फैसला हुआ तो फ्रैंड से इतिहास में काफी दुखो पीरों का नाम है इतिहास है जिसको जनना बहुत जरूरत है तथा सिर्फ स्रीराम के जैकारे नहीं राम जी के मरियादित जीवन का अनुपालन करने से भारत की मरियादा का सुरूप हमारे कल के इतिहास में दرج होगा प्रेम से बोलिये मड़यादा पुरिशोत्तम स्रीराम की जय अब आपको फ्रेंड्स कुछ आयोध्या मंदिर के बारे में बताने की कोशिस कर रहा हूँ आयोध्या मंदिर 161 फूट लंबा होगा और यह अब तीन मंजिले का होगा और आयोध्या आप जैसे ही पहुँचेंगे तो सबसे पहले आपको आयोध्या में बन रहे एरपोर्ट स्रीराम एरपोर्ट मिलेगा उसके बाद थीम पार्क है वहाँ सवरी आसरम है और एक बात बता दू आपको वहाँ का रेलवे स्टेशन अयुद्या का रेलवे स्टेशन बिल्कुल मंदिर की दरह बनेगा क्थरे रेलवे स्टेशुर्ब गसा है और का रेलवे झाल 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 झाल